Hey guys, welcome to how to India YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे IBPS RRB PO की सैलरी के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों ये हमारे सामने RRB PO की salary slip है। ये सैलरी स्लिप ज्वाइनिंग के 2 साल बाद की है। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, इस सैलरी स्लिप से आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप जब ज्वाइन करेंगे तो आपको कितनी लगभग स्टार्टिंग पे मिलेगी। दूसरी बात दोस्तों, ये 10th bipartite के हिसाब से सैलरी है। अभी RRB में 11th bipartite के हिसाब से सैलरी नहीं मिली है, तो ये 10th bipartite के हिसाब से सैलरी है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इस सैलरी में क्या क्या मिलता है। दोस्तों इसमें आपको जो बेसिक पे है वो आपको मिलती है 25,660 रुपये। ठीक है दोस्तों, ये 2 इंक्रीमेंट लगने के बाद की बेसिक पे है। इनकी ज्वाइनिंग 2018 में हुई थी और ये 2021 की सैलरी स्लिप है। अभी इनको पूरे 3 साल नहीं हुए हैं, इसलिए इनके सिर्फ 2 इंक्रीमेंट लगे हैं। तो इनकी बेसिक पे है 25,660 रुपये। अभी जब सैलरी बढ़ जाएगी तब 11 बाइपार्टाइट का मैं नई सैलरी स्लिप का वीडियो बना दूंगा दोस्तों, पर अभी RRB में नहीं लागू हुआ है। तो हम आगे देखते हैं। दोस्तों इनका हाउस रेंट अलाउंस है 1796 रुपये। हाँ, मैं जानता हूँ ये हाउस रेंट अलाउंस आपको बड़ा कम लग रहा होगा कि बस 1796 रुपये, लेकिन दोस्तों बैंक भी उसी हिसाब से देता है जिस हिसाब से आपकी रूरल पोस्टिंग होती है। ये कम तो है लेकिन कुछ ना से तो कुछ सही। इसके बाद दोस्तों डियरनेस अलाउंस, डियरनेस अलाउंस मतलब महंगाई भत्ता होता है दोस्तों। ये 21,862 रुपये मिलता है। ये एक अच्छा खासा अमाउंट हो जाता है और आपकी सैलरी को अच्छा खासा बढ़ा भी देता है। ये दोस्तों समय के साथ बढ़ता भी है और कभी कभी थोड़ा बहुत कम भी हो जाता है, लेकिन मैक्सिमम टाइम आपका डियरनेस अलाउंस बढ़ता ही रहता है। और ये मैं आपको बता दूँ हर 3 महीने के इंटरवल में बढ़ता है। इसके बाद हम बात करते हैं स्पेशल अलाउंस, जो कि 1988 रुपये मिलता है। ठीक है, इसके बाद मिलता है DA on special allowance, जो कि 1694 रुपये बनता है। दोस्तों ये तो हो गई जो अर्निंग्स है हमारी। इसके बाद कुछ हमारी डिडक्शंस भी होती हैं सैलरी स्लिप में से, तो चलिए हम उसको देख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले जो डिडक्शन होती है वो होती है इनकम टैक्स की। बैंक आपकी पहले ही सैलरी काट के इनकम टैक्स में जमा कर देता है, लेकिन आप इसको चाहें तो ITR fill करके इसको वापस भी पा सकते हैं अपनी सेविंग्स दिखा के। मान लीजिए आपने LIC करा रखा हो, आपने कोई हेल्थ इंश्योरेंस ले रखा हो, आपने लाइफ इंश्योरेंस ले रखा हो, यानी आप वो सेविंग दिखा के आप उसको ITR के थ्रू वापस भी पा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों ये हमारा आर्यावर्त बैंक BSBS काटता है। ये हर बैंक नहीं काटता है दोस्तों, ये बैंक टू बैंक डिफर भी करता है। ये 500 रुपये का एक अमाउंट काटता है। दोस्तों BSBS में जैसे हमारा कोई स्टाफ, हमारा कोई एक एम्प्लॉय अगर एक्सपायर हो जाता है तो बैंक के हर स्टाफ की सैलरी से 100 रुपये पर मंथ काट लिया जाता है। मान लीजिए इस महीने अगर कोई 4 स्टाफ जैसे 500 कटा है तो यानी 5 स्टाफ इस महीने एक्सपायर हुए होंगे, तो हर स्टाफ की सैलरी से कट जाता है, तो एक अच्छा खासा अमाउंट बन जाता है जो कि एक सहायता राशि के रूप में हमारे स्टाफ जो एक्सपायर हो चुके हैं उनकी फैमिली को हमारी तरफ से दिया जाता है। इसके बाद दोस्तों जो इनका 100 रुपये कटा है ये इनका यूनियन का कटा है। बैंक में यूनियंस होते हैं और आपको किसी ना किसी यूनियन को ज्वाइन करना होता है। ये मैंडेटरी तो नहीं है, लेकिन मैक्सिमम लोग ज्वाइन करते हैं ताकि आपको हेल्प मिल सके, आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आपकी यूनियन आपकी हेल्प करे। इसके बाद दोस्तों आपका NPS कटता है, आपका पेंशन फंड, ये देखिए इनका NPS 4752 rupees cut रहा है और लगभग इतना ही अमाउंट बैंक भी जमा करता है। तो आपका 8 से 9 हज़ार रुपये आपका हम पेंशन फंड में जा रहा है। तो सोचिए जब आप रिटायर होंगे तो कितना अच्छा खासा पेंशन फंड आपका बन जाएगा। इसके बाद दोस्तों हम देख लेते हैं इनकी ग्रॉस सैलरी। तो ग्रॉस सैलरी की अगर हम बात करें तो इनकी ग्रॉस सैलरी है 53,000 रुपये। मैं जूम कर देता हूँ ताकि आप अच्छे से देख लें, ठीक है। ये देखिए इनकी ग्रॉस सैलरी दोस्तों कितनी बन के आ रही है, 53,000 रुपये, 53,001 रुपये, ठीक है। और जो इनकी डिडक्शन हो जाती है जो मैंने अभी आपको नीचे बताई थी, डिडक्शंस के बाद इनकी जो ग्रॉस, जो इनकी नेट सैलरी है जो इनके अकाउंट में क्रेडिट होती है वो होती है 46,019 रुपये। तो मुझे लगता है दोस्तों ये एक अच्छा खासा अमाउंट है और आपको और मेहनत करनी चाहिए। अगर आप क्लरिकल में हैं तो आपको PO के लिए मेहनत और ज़्यादा करनी चाहिए, क्योंकि ये अच्छा एक salary slip है, क्लरिकल से काफ़ी ज़्यादा सैलरी है। और I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसके बाद मैं आपको कुछ इनके अलाउंसेस बता देता हूँ, ठीक है। इनके अलाउंसेस सुन लेते हैं हम लोग। तो सबसे पहले अलाउंस है दोस्तों पेट्रोल का अलाउंस। तो पेट्रोल दोस्तों क्लरिकल को मिलता है, क्लरिकल को 5 लीटर मिलता है और ऑफिसर को मिलता है 15 लीटर RRBs में, ठीक है। लेकिन अगर आप ब्रांच मैनेजर हैं स्केल 1 ऑफिसर में तो आपको मिल जाएगा 20 लीटर पेट्रोल, ठीक है। और ये मैं आपको बता दूं, ये आपको हर मंथ नहीं मिलेगा, ये आपको हर क्वार्टर में लेना पड़ेगा, यानी हर 3 महीने में। तो अगर 15 मिलता है और हम हर 3 महीने में आपको 45 लीटर पेट्रोल का पैसा मिल जाएगा, ठीक है। आप जैसे 3 महीने पूरे हो जाएंगे 45 लीटर का पैसा आपको बैंक दे देगा। इसके बाद दोस्तों आपको न्यूज़पेपर अलाउंसेस में मिलता है। इसके अलावा आपको मेडिकल मिलता है, जो कि मेडिकल आपको एक अच्छा खासा अलाउंस मिल जाता है। जो क्लरिकल को सिर्फ 2200 रुपये मिलता था वो ऑफिसर को 8000 रुपये मिलता है मेडिकल एड, ठीक है दोस्तों। तो मुझे लगता है ये काफ़ी अच्छा अमाउंट है। मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत अच्छा है, लेकिन हाँ क्लरिकल से अगर तुलना करें जिसमें सिर्फ 2200 रुपये मिलता है, 8000 ऑफिसर के लिए काफ़ी अच्छा अमाउंट है। इसके बाद दोस्तों आपका एक एंटरटेनमेंट अलाउंस है। जैसे आपके पास कस्टमर्स आते हैं, आपको उनको चाय पिलानी होती है, क्योंकि जब आप ऑफिसर हैं तो आपसे लोग मिलने आएंगे, डिस्कस करने आएंगे अपनी प्रॉब्लम, तो उसके लिए आपको एंटरटेनमेंट अलाउंस मिलता है जो कि 600 रुपये होता है दोस्तों, 200 रुपये महीना के हिसाब से। तो ये भी एक एक्स्ट्रा अलाउंस है जो क्लरिकल को नहीं मिलता है, सिर्फ ऑफिसर को मिलता है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं दोस्तों।